नमस्कार साती हों दोस्तों हमारी यूट्यूब चैनल प्रभूयू पीपी में आप सबका एक बार पुनह स्वागत है दोस्तों आप सभी जानते हैं कि आर्पेफ कॉंस्टेबल का जो फॉर्म है वो भरा जा रहा है 42 केवल और केवल 42 सो आठ पदों पर जो है आपकी सीटे जो है ये निकाली गई है कॉंस्टेबल के लिए इसी में आपको फाइट करना है लेकिन जो स्ट्रेटीजी मैं बताने जा रहा हूँ अगर आप इसे फॉलो करते हैं तो मैं 101% कहा रहा हूँ कि आपको सेलेक्शन से कोई नहीं रोख सकता है मैं रिटेन एक्जाम की बात कर रहा हूँ ठीक है फिचकल तो आप जानते हैं कि ये आपके उपर डिपेंट करता है कि आप किस तरीके से फिचकल की त्यारी कर रहा है तो वहाँ पे भी दुश्मन को मारने के लिए आपको एक प्लानिंग करनी पड़ती है बीना प्लानिंग करे अगर आप युद के मैदान में पहुँच जाओगे तो आप जीत करके नहीं लोटोगे हारना तय है ठीक उसी प्रकार अगर आप किसी भी कम्टेटिव एक्जाम में बैठने जा रहे हैं तो उसको ले करके आप प्लानिंग बनाईए जरूरी नहीं कि आप मेरी प्लानिंग को फॉलो करें आप खुद से भी प्लानिंग जो है बना सकते हैं लेकिन मेरी कुछ इसे फॉलो करें तो यकिनन आपको फायदा होगा आप भी इसे देख सकते हैं दोस्तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि syllabus निकाल करके print out इसको आपको जहां तैयारी कर रहे हो आप बैठ करके जहां पढ़ते हो वहां के ठीक सामने जो है आप बिल्कुल चिपका दो syllabus का बहुत एहम रोल होता है दोस्तो हम सभी क्या करते हैं कि हमारे syllabus में जो रहता है हम उसे ध्यान से नहीं देखते हैं और यही हमसे गलती हो जाता है बीना syllabus को देखे अगर आप पढ़ेंगे तो जायर सी बात है आप से गलती होगी कुछ ऐसे topic छुड़ जाएंगे कि जो क इसका portion हो गया उसके बाद 35 कोर्शन जो है 35 कोर्शन यह आपका math का हो गया और फिर उसके बाद 35 कोर्शन आपका किसका हो गया reasoning का ठीक है तो इस तरीके से 120 कोर्शन का जो है यह तीन भाग में बटा हुआ है तो आप देख रहें कि GS का जो area यह अच्छा खासा है और ऐसा GS में आप से कुछ अलग से कुछ पूछा जाएगा जो कि अन्य एक्जामों में ना आती हो हाँ इतना जरूर है कि आपको railway से सम्मंदित की railway जो है कि कितने zone में भाजित है कितने division में भाजित है railway से related कुछ इतिहास को आपको जानना पड़ेगा कि सर्परतम भारत में rail किसने प्राडम किया था ये सारी चीजे जो है आपको पता होनी चाहिए कुछ basic जो है कि कोशन्स है rail department से related railway department से तो उसे आपको जो है पड़ लेना है बस और फाम में ठीक है उसके अलावत GS के जो बाकी चीजे है history और constitution, geography और जितने भी आपके area है वो तो पूछे ही जाएंगे economics व सबसे पहले आपको क्या करना है कि syllabus निकाल करके सामने रखना है आपको देखना है कि क्या क्या आपके syllabus में मौझूद है दूसरे number पर हमारा जो आता है वो है आपका best book वाई syllabus कहां से cover करोगे syllabus बहुत लोगा online cover कर लोगे ठीक है लेकिन best book जो है best book ये बड़ा important हो जाता है कि किस किताब से पढ़े बच्चों के बहुत सारे प्रस्णाते हैं तो देखे सबसे पहले मैं इतना जरूर कहूंगा कि one liner question आप जरूर पढ़े रेलवे में one liner question बहुत पूछे जाते हैं इसमें जो है one liner question बहुत अधीक पूछे जाते हैं ठीक है तो one liner type question बहुत ज़्यादा जो बायों के प्रस्णा है ये बड़े important हो जाते है रेलवे के दिश्टी से जब भी आप railway का कोई भी परिच्छा देने जाते हो ठीक है इसके अलावा जो आपका समिधान है constitution ये भी बड़ा महत्पूर हो जाता है बहुत अच्छे सी इसको पढ़ जाईएगा 5 question कम से कम मैं constitution से 5 question plus ही आने है इसके बाद आपको current affair बहुत अच्छे से देखना है current affair आपको कोशिस करने है कि अगर आप त्यारी कर सको तो आप last constable जो आप देख रहे हो ना इसकी परिक्षा इतनी जल्दी नहीं होगी इस साल के अंत तक संभावित है कि हो जाएगा इस साल के अंत तक ठीक है तो बिलकुर परसाद ना हो आप लोग पस परियाब तो समय है आप लोग दो साल का current affair बड़े आराम से जो है तैयार कर सकते है ठीक है चलिए बेश्ट बुक में बेश्ट बुक की मैं बात बता दूँ कि बेश्ट बुक जो है इसमें आपको सबसे पहले lucent ठीक है उसके बाद आपको लेना है math के लिए आप लोग HD यादों को ले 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 ठीक है और reasoning के लिए आप लोग ले ले एक आप लोग जो है किस किसी भी प्रकासन का एक गाइड जरूर ले अगर आप लोग चाहे तो अरिहंत की गाइड जो है वो ले सकते हैं ठीक है चलिए उसके बाद जो है गाइड में क्या होगा कि आपके जितने भी सेलेबस में तक तो मौझूद है वो सारे के सारे इसमें आपको मिल जाएंगे किसी प्रकासन का ले सकते हैं एक्स वाइड किसी का भी लेकिन अरिहंत चुकि सबसे पुराना पप्रिकेशन है तो इसका एक अलग भरोसा होता इसके अलावा लूसेंट आपने पढ़ लिया गाइड से भी आप पढ़ लोगे उसके बाद आप चाहो तो चैप्टर वाइज चैप्टर वाइज आप किताब ले सकते हो किसका महेश कुमार बढवाल का महेश कुमार बढवाल या फिर घटना चक्र ठीक है परिक्षा वाड़ी बहुत लोग बोलेंगा भाई परिक्षा वाड़ी मैं वन डे एक्जाम के लिए नहीं सजेस्ट करूँगा ठीक है तो ये दोनों किताब आप ले सकते हैं घटना चक्र से आप लोग जो है करेंट अफेर भी तयार कर सकते हैं घटना चक्र का जो करेंट अफेर की जो मासिक भी आती है छमाई भी आती है येरली भी आता है वो सारा कुछ आप ले सकते हैं ठीक है चलिए अगला जो हमारा पॉइंट ह पीवाई क्यूज ठीक है बहुत important हो जाता है दोस्तों आपने syllabus का आपने syllabus का 60% भी अगर cover कर लिया ना तो आपको mock test लगाने प्रारम कर देने हैं ठीक है आपने syllabus के 60% चीजों को अगर cover कर लिया है तो उसके बाद आपको mock test लगाना प्रारम कर देना है और mock test के साथ-साथ आपको सब्ता हमें कम से कम कम से कम दो आपको जो है PYQ ज़रूर लगाने है PYQ प्रिविएस येर कोशन ठीक है उसको आपको ज़रूर सॉल्व करना है उससे क्या होगा कि आपको पता चलेगा कि जो कोशन का जो लेवल है क्या रहता है कहां कहां से पुछा जाता है और कौन सा topic हमारी परिच्छा की दिरिष्टी से important है ये सारा चीज आपको idea लग जाएगा ठीक है तो mock test plus PYQ आपको बहुत help करेंगे selection में लेकिन आध्यान दीज़ेगा जब saliva 60% cover हो जाए तभी आपको लगाने है ठीक है उसके बाद ध्यान दीज़ेगा जब आपने mock test या PYQ जब लगा लिया तो उसके बाद आपको analysis भी बहुत अच्छिस करना है बहुत बच्चे यहीं गलती करते कि वो analysis नहीं करते है mock test और PYQ तो लगा रहे है analysis नहीं कर रहे है जितना question है बस वहीं देख ले रहे है कि भाई इतने सहीव है इतने गला चलो ठीक है फिर लग गए अपना syllabus complete करें कुछ भी कर रहे है आपको analysis करना है कि कहां पे आपका कम गो रहा है कौन सा topic आपसे छूट रहा है क्या आपको और पढ़ना है ये होता है analysis ठीक है चलिए अगला जो हमारा topic है दोस्तो वो है last cutoff last cutoff या previous year cutoff जो कहलो cutoff क्यों मैं बोल रहा हूँ कि बिते जितने भी आपके कुशिस करना है कि जो last cutoff हमारा गया था RPF Constable का उसे आपको जरूर देखना है क्योंकि उसी के recording आपको तैयारी भी करनी है ठीक है पिछली बार का जो हमारा UP और बिहार की जितने भी zone है railway के इनके जो cutoff गए थे वो OBC का जो है 90 प्लस गया था ठीक है और अन्री जब category का भी 90 प्लस ही था SC का कम था 80 से 90 के बीच में था तो आपको कुसिस यह करना है कि जो आपका जो आपका score है वो 90 से 100 के बीच में आए 90 से 100 के बीच में क्योंकि आप जानते हैं कि इस बार जो आपकी vacancy है यह भी बहुत कम निकाली गई है निकाली तो गई है निकाली तो गई है एक नंबर का होगा तो 120 कोशन 120 नंबर का है अगर आपने 90 से 100 के बीच में स्कोर लाया तो यकीनन आपके सेलेक्शन के चांसे बढ़ जाएंगे मैं ऐसा इसलिए हो सकता है कि आपका सेलेक्शन 80 से 90 के भी बीच में हो जाएं लेकिन मैं क्यों कम पे आपको जो है टार्गेट स सकते हैं आपको तैयारी करना ही पड़ेगा अगर आप experience हैं आपके हाथ में सिर्फ और सिर्फ तैयारी करना है vacancy बढ़वाना या घटवाना नहीं है यही हकीकत है और यह न सिर्फ आपको face करना पड़ रहा है हम लोगों को भी face करना पड़ रहा है क्योंकि मैं भी अगर सारी चीजे सीखने को मिलती हैं तो दोस्तों आप सभी दम से तयारी करें सेलेक्शन के बारे में ना सोचें प्रेजेंट में रहें और मेहनत करें तो दोस्तों फिर मिलते हैं किसी अन्य वीडियो के साथ तब तक के लिए जय हिन जय भारत